Good morning students, BTech fourth semester strength of material and department of civil engineering. और अपना पास टॉपिक चल रहा है shear force and bending moment diagram. And इसके अंदर हमने कैंटिलीवर बीम पर बेस्ड जो न्यूमेरिकल्स है वो सॉल्व किए हुए हैं। And now next is simply supported beam. Second type of beam is the single simply supported beam. And इसके ऊपर हम न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे सिंपली सपोर्टेड बीम पर, ठीक है। तो सिंपली सपोर्टेड बीम का आ, सीधा न्यूमेरिकल है, जो बीम के बारे में भी पता लग जाएगा। वैसे बता दिया मैंने लास्ट टाइम पे कि सिंपली सपोर्टेड बीम किस तरह से होती है। हम्म, इसका न्यूमेरिकल है वो मैं लिख देता हूँ एक बार, है ना, उसके बाद अपन इसका डायग्राम बनाएंगे। न्यूमेरिकल में इस तरह से ये आपके पास कोई बीम दी हुई है, हम्म, ठीक है, ये ए टू बी और ये यहाँ पर ए और बी पर एक सपोर्ट लगा हुआ है दोनों पर, है ना। जब सपोर्ट लगा होगा तो आपको पता है यहाँ पर रिएक्शंस निकालेंगे R A and R B. Support लगा हुआ होता है तो रिएक्शन भी निकालेंगे, सही है, R A and R B. इस तरह से यहाँ पर आपको जो न्यूमेरिकल में है वैल्यूज लोड की, draw SFD and BM diagram for simple supported beam is loaded as shown in figure the 20 60 and 30। 20 newton kilo newton का लोड दिया हुआ है यहाँ पर एंड 60 किलो न्यूटन का लोड दिया हुआ है और 30 किलो न्यूटन का लोड दिया हुआ है, ठीक है। ये तीनों लोड दिए हुए हैं यहाँ पर अपने। हम्म, डिस्टेंस है 2 metre, 4 metre, 3 and 1, 2 4 3 metre and 1 metre, okay. ये चीज़ें यहाँ पर दी हुई है आपके पास, ठीक है। अब आपको करना क्या है, सिंपली सपोर्टेड बीम सॉल्व करना है। इससे पहले taking moment of force about at point A, इससे आपको आर ए और आर बी की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। देखो कैसे करेंगे हम इसका तरीका और जो कैंटिलीवर आपने पढ़ा है उसका तरीका, दोनों में थोड़ा डिफरेंट है। हम्म, यहाँ से अपन सबसे पहले आर ए और आर बी की वैल्यू निकालेंगे। देखो सिंपल है, बहुत सिंपल न्यूमेरिकल है। R A plus R B equal to क्या होता है, total upward force equal to downward force, है ना। Sum of all forces in equilibrium condition will be equal to zero in X and Y direction. ये आपकी इक्विलिब्रियम कंडीशन है, sum of all forces in vertical direction will be equal to zero, ठीक है। And R A plus R B equal to twenty plus sixty plus thirty, तो ये हो जाएगा आपका 110 किलो न्यूटन का लोड है, ठीक है। इस तरह से अब अपन क्या करेंगे, किसी एक पॉइंट के अबाउट मोमेंट ले लेते हैं एंड then equal to, तो फोर्स इंटू ए पॉइंट के अबाउट मोमेंट लेंगे तो force into perpendicular distance A point पर जीरो है, ठीक है। और इसको जब वैल्यू निकालेंगे तो फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस ये आपका हो गया प्लस, है ना। ये क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज सिस्टम देख लेना एक बार, बता दिया वैसे मैंने। फोर्स को डायरेक्शन की तरफ मूव करवा देते हैं, फोर्स को डायरेक्शन की तरफ जैसे ही मूव करवाओगे तो आपको क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज मिल जाएगा। ये क्लॉकवाइज हो गया, पॉजिटिव ले लेते हैं तो 20 into two force into perpendicular distance plus force into perpendicular distance six, है ना, four plus two six plus thirty into perpendicular distance कितना हो गया, six plus nine three nine, nine and minus R B into perpendicular distance कितना हो गया, टेन इक्वल टू जीरो। ये आपकी इक्विलिब्रियम कंडीशन है, है ना। Sum of all moment about at point A will be equal to zero. ये इक्विलिब्रियम कंडीशन हो गई यहाँ पर, ओके। इसके बाद हम क्या करेंगे, ये जीरो हो गया, इसमें आर बी की वैल्यू अपन निकाल पाओगे आप आराम से, है ना। आर बी की वैल्यू हो गई फोर्टी प्लस छत्तीस नौ तीन सत्ताईस सत्तर डिवाइडेड बाई टेन, ठीक है। ये हो जाएगा four hundred five four six hundred seventy, six hundred seventy upon ten, मतलब सिक्सटी सेवन किलो न्यूटन का यहाँ पर लोड आ गया। आर बी की वैल्यू सिक्सटी सेवन आ गई तो आर ए की वैल्यू हो जाएगी यहाँ पर R A plus R B equal to one hundred ten, then R A equal to शायद हो गया थर्टी थ्री, हाँ फोर्टी थ्री सही है, forty three, forty three kilo newton का यहाँ पर लोड आर ए की वैल्यू यहाँ पर निकल के आ गई है, ठीक है। इतना काम हो गया। अब हमारे पास आर ए और आर बी की वैल्यू निकल के आ गई है। ये यहाँ पर मैं इसमें लिख देता हूँ आपको साइड में, आर ए की वैल्यू हो गई फोर्टी थ्री किलो न्यूटन और आर बी की वैल्यू निकल के आ गई हमारे पास सिक्सटी सेवन किलो न्यूटन, ठीक है भाई। ये वैल्यूज निकल के आती है, नोट डाउन कर लीजिए इसको। इतना करने के बाद इतना कर दिया। अब अपन निकालेंगे S F D and B M D. तो सबसे पहले अपन सॉल्व करेंगे इसका शियर फोर्स डायग्राम। देखो शियर फोर्स डायग्राम के लिए मैंने सबसे पहले आपको बोला था कि कुछ खास ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं होती है शियर फोर्स डायग्राम में। हम्म, अ, यहाँ पर जस्ट इसके नीचे इस तरह से आप डॉटेड लाइन शो कर दो ताकि दिक्कत नहीं आए। इस लाइन के नीचे लाइन, और कॉपी में जितना पॉसिबल हो सके उसी शियर फोर्स के जस्ट नीचे बेंडिंग मोमेंट आपको प्रिपेयर करना है। यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं शियर फोर्स और बेंडिंग मोमेंट डायग्राम। ये लाइंस हमने ड्रॉ कर दी है, हम्म, इसको हम बोलेंगे S F D, shear force diagram. और ए पॉइंट ये हो गया, बी पॉइंट यहाँ पर ये हो गया, हम्म, ए बी, और इनको वैल्यू दे दो आप चाहो तो सी डी एंड ई, ठीक है। ये हो गया आपका सी, ये हो गया डी और ये हो गया ई। अब आप देखो भाई, बी पॉइंट पर जो लोड लग रहा है, आर बी की वैल्यू कितनी है, 67 अपवर्ड डायरेक्शन में है, तो आपको कुछ नहीं करना है, बहुत ही सिंपल है। 67 गोज इन अपवर्ड डायरेक्शन, ठीक है, ये आपका स्ट्रेट लाइन हो गया, 67 kilo newton upward direction and then straight line, सीधा चलोगे आप पैदल बिल्कुल, और 30 किलो न्यूटन, ये तो 67 है ना, 30 मतलब जस्ट हाफ के लगभग इक्विवेलेंट है, तो यहाँ पर आपने हाफ चल दिया, ठीक है। ये 37 है, 37, क्योंकि ई पॉइंट पर जो, sorry sorry 30, only 30, E point पर जो लोड है वो कितना है, 30 kilometre in downward direction, in downward direction, ठीक। उसके बाद फिर ये 3 किलोमीटर का आप लोड, आ जाओ डी पॉइंट पर, डी पॉइंट पर 60 किलो न्यूटन का लोड लग रहा है, 60 kilo newton at point D in downward direction. तो 60 किलो न्यूटन को तो इसको क्रॉस करना ही पड़ेगा लगभग, ठीक है। तो ये यहाँ पर आ गया, तो ये लगभग कितना हो जाएगा बेटा, 67 में से 30 गया तो यहाँ पर 37 बचेगा। ये 37 तो इस लाइन तक तो है ही, और जो बचा हुआ है 60 में से, है ना, 60 में से बचा हुआ कितना है, 60 माइनस 37 कितना आ जाएगा आपके पास, 23, ठीक है भाई, 23 आएगा ना, हाँ 23 लगभग इतना ही जाएगा, ज़्यादा नहीं जाएगा, अप्रोक्सीमेट ध्यान रखना थोड़ा सा।
और उसके बाद फोर किलो न्यूटन का, फोर मीटर का डिस्टेंस आपने में इसने तय किया। उसके बाद ट्वेंटी, फिर ट्वेंटी डाउनवर्ड डायरेक्शन में आप ले जाओ उसको, ये ट्वेंटी डाउनवर्ड डायरेक्शन में ले गए, ठीक है। और उसके बाद फिर आपने टू मीटर का डिस्टेंस फिर कवर किया और ये टू मीटर का डिस्टेंस हम यहाँ तक इसको लेके आ गए, ठीक है। कुछ भी नहीं है, बस लोड पे लोड के अकॉर्डिंग चलते चले जाओ, आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। तो आर ए की वैल्यू फोर्टी थ्री है, तो ये फोर्टी थ्री होना चाहिए, चेक कर लो आप, देखो फोर्टी थ्री है, कैसे हुआ, ट्वेंटी और इसके जस्ट ऊपर ये ट्वेंटी थ्री, तो ये कंप्लीट आपका फोर्टी थ्री बन गया। इसका मतलब यहाँ तक वैल्यू आपकी सही है। तो ये आपका लोड जो होता है फोर्टी थ्री किलो न्यूटन का यहाँ पर निकल के आता है। तो ये शियर फोर्स डायग्राम है, हम्म, ठीक है। शियर फोर्स डायग्राम के लिए यहाँ पर, अ, कुछ लिखना चाहो तो आप लोग लिख सकते हो, जस्ट लाइक जैसे कि shear force at A, A point पर जो शियर फोर्स है वो हो गया आर ए के इक्विवेलेंट, और इसकी वैल्यू कितनी है, फोर्टी थ्री है, ये निकल के आ गया आपके, है ना। बी पॉइंट से अपन स्टार्ट कर रहे हैं तो बी पॉइंट से स्टार्ट कर दो, आप लोग जहाँ से स्टार्ट करना चाहते हो। उतारो उसको एक बार, डाउनलोड कीजिए। Shear force at B, B point पर शियर फोर्स सिक्सटी सेवन किलो न्यूटन का है। उसके बाद ई पॉइंट पर आ जाते हैं हम, shear force at E, E point पर जो शियर फोर्स है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में है थर्टी किलो न्यूटन का। ओके, यहाँ तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, नहीं है ना। तो जो आपका, आ, शियर फोर्स आएगा, हम्म, किस पॉइंट पर आएगा, डी पॉइंट पर आएगा। हम्म, डी पॉइंट पर जो शियर फोर्स होगा वो कितना हो जाएगा, सिक्सटी सेवन माइनस थर्टी, ये चीज़ थोड़ा सा नोट कर लेना, थर्टी सेवन किलो न्यूटन हो गया, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। ई पॉइंट पर जो शियर फोर्स होगा उसकी वैल्यू क्या होगी, सॉरी सी पॉइंट पर, है ना। उसके बाद हम इसमें आ गए थर्टी सेवन, तो आ, ये आ ही गया इसका, है ना, कंप्लीटली। और इसमें थर्टी सेवन के अंदर हम बात करें तो shear force at D minus के ट्वेंटी थ्री जाएगा ना नीचे कंप्लीटली, क्योंकि डी पॉइंट पर आपका सिक्सटी जा रहा है, हम्म, तो ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी थ्री माइनस में जाएगा कंप्लीटली, ये minus twenty three kilo newton in downward direction, ठीक है।
भाई ई पॉइंट पर 37 आ गया ना, ये उल्टा हो गया थोड़ा सा, इसमें यहीं पर कर लेना चाहिए था मेरे को। हम्म, ये ई पॉइंट पर हमारे पास 67 में से 30 माइनस किया तो 37 आ गया, ठीक है। उसके बाद सी पॉइंट के अपन निकालेंगे तो 60, 37 तो है ही ऑलरेडी, 37 तो है, इसमें से 60 माइनस, डाउनवर्ड डायरेक्शन है इसलिए जो, जो वैल्यू बचेगी वो बचेगी 23, 23 माइनस डाउनवर्ड डायरेक्शन। तो ये आपका निकल के आता है 23 इन डाउनवर्ड डायरेक्शन, इस लाइन से नीचे की तरफ, ठीक है। इस तरह से आप इसको सॉल्व करोगे तो शियर फोर्स डायग्राम तैयार हो गया। लास्ट में ये एक, अ, 23 के बाद क्या बच रहा है, 23 के बाद सी पॉइंट पर और ले लीजिए आप। देखो सी पॉइंट पर आप यदि आप और लोगे, इसको निकालोगे आगे जाके, है ना, तो यहाँ पर कम्प्लीटली कितना आ रहा है ये, हम्म, ई पर ही निकल के आ रहा है ये पूरा ही, है ना, और सी पॉइंट पर निकल के आएगा तो कितना हो जाएगा देखो, आ, 23 minus, minus twenty two, twenty minus twenty three, ये हो गया total minus forty three and which is equal to F A, ठीक है। ये आपका शियर फोर्स डायग्राम कंप्लीट होता है। शियर फोर्स डायग्राम के बाद अपन इसको निकालेंगे bending moment diagram. Hmm. In bending moment diagram वही टेक्निक अपनाएँगे अपन वापस से। सबसे पहले तो, आ, लाइन ड्रॉ कर लें यहाँ पर।
ठीक है, ये बेंडिंग मोमेंट लाइन है, A B C D and E. तो हम बेंडिंग मोमेंट निकालेंगे। देखो फ्री एंड्स पर जो बेंडिंग मोमेंट होते हैं, हम्म, वो क्या होते हैं, उन पर जो वैल्यू होती है बेंडिंग मोमेंट की वो क्या होती है, जीरो होती है। मैंने आपको पहले ही बताया था। तो M A and M A and M B दोनों पर जो बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू होगी वो क्या होगी, जीरो यहाँ पर निकल के आएगी। ठीक है, दोनों पर यहाँ पर वैल्यू जीरो निकल के आएगी। ई पॉइंट पर बेंडिंग मोमेंट निकालते हैं, किसी भी पॉइंट के अबाउट ले लो आप, इस पॉइंट के इधर से ले लोगे तो भी वैल्यू वही आएगी। ई पॉइंट पर ऐसे हाथ रख देते हैं, फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस करेंगे, फोर्स आपका आर बी है, आर बी की वैल्यू 67 है, तो ई पॉइंट पर bending moment at point E पर हमारे पास हो गया 67 मल्टीप्लाइड बाय 1, तो 67 किलो न्यूटन मीटर आ गया आंसर। ठीक है, ई पॉइंट पर बेंडिंग मोमेंट निकाल दिया। अब देख लेते हैं डायरेक्शन का एक बार चेक कर लेंगे अपन। आ, फोर्स को डिस्टेंस तरफ मूव करवा रहे हैं हम, तो ये, आ, ये डायरेक्शन आ रही है आपकी एंटी क्लॉकवाइज। ठीक है, आप एंटी क्लॉकवाइज को पॉजिटिव ले लेते हैं, ठीक है, पॉजिटिव ले लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके बाद हम बात कर रहे हैं डी पॉइंट पर यदि आप हाथ रखते हो तो bending moment at point D और डी पॉइंट पर जो वैल्यू आ रही है वो देखते हैं यहाँ से, तो फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितनी हो गई, 4, मतलब कि 67 मल्टीप्लाइड बाई 4 है ना, और ये अपोजिट डायरेक्शन में है, ये अपोजिट डायरेक्शन जाएगा इसका, ये इस तरफ जाएगा और ये अपोजिट जाएगा तो माइनस हो जाएगा 30 इंटू थ्री। तो इस तरह से ये निकल के आ रहा है आपका, कितना निकल के आ जाएगा, 178 किलो न्यूटन मीटर, है ना, 178 kilo newton metre. Bending moment at C, C point पर अपन बात करेंगे तो सी पॉइंट पर बेंडिंग मोमेंट क्या हो जाएगा, फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, तो 67 इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितनी हो गई आपके पास, चार तीन सात एक आठ, एट हो गया, माइनस के, आ, 30 into force into perpendicular distance. देखो यहाँ से हाथ, हाथ मत हटाना, हाँ मिस्टेक हो जाएगा नहीं तो, 30 इंटू फोर सेवन, थर्टी इंटू ये या सेवन हो गया, एंड माइनस ये आपका सिक्सटी इंटू फोर हो जाता है, माइनस के सिक्सटी इंटू फोर हो जाएगा। तो इस तरह से bending moment at point C, C point पर जो बेंडिंग मोमेंट कैलकुलेट करके आ रखा है वो आएगा आपका, आ, sixty, eighty six kilo newton metre, eighty six kilo newton metre. ठीक है, ये चीज़ निकल के आ रही है। और bending moment at point A, अब देखो इसके बाद ए पॉइंट की बात करें, वैसे तो मैंने शुरुआत में ही लिख दिया था कि बेंड, फ्री एंड्स पर बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू जीरो होती है, फिर भी यदि आपको डाउट है कहीं तो आप कैलकुलेट कर सकते हो उसको, आप कैलकुलेट कर सकते हो। इस पॉइंट पर हाथ रख के देखोगे जब टोटल आएगा वो जीरो ही निकल के आएगा। देखो कैसे आता है zero, sixty seven multiplied by ten, ये कम्प्लीटली टेन है ना, हम्म, चार तीन सात आठ नौ दस, ठीक है, माइनस थर्टी, थर्टी इंटू ये वैल्यू कितनी है नाइन, and minus sixty into, ये वैल्यू हो गई आपकी सिक्सटी इंटू सिक्स, और इसके बाद ये वैल्यू हो जाएगी twenty into two, twenty into two. इसको कैलकुलेट करोगे तो इसकी जो वैल्यू है bending moment at point A, इस पर जो वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी, जीरो आएगी निकल के, ठीक है। इतना काम करने के बाद <clears throat> आपने कर, क्या करना है, बेंडिंग मोमेंट स्टार्ट करते हैं बनाना। देखो बी पॉइंट पर जीरो यहाँ से स्टार्ट करो, इसके बाद डी पॉइंट, हम्म, सही है, ई पॉइंट, ई पॉइंट पर सिक्सटी सेवन है। देखो बेंडिंग मोमेंट है, पॉइंट लोड है, इंक्लाइंड स्ट्रेट लाइन बनेगा, इंक्लाइंड स्ट्रेट लाइन बनेगा। ये मैंने यहाँ पर इंक्लाइंड स्ट्रेट लाइन बना दिया, ठीक है। तो ये जो वैल्यू बनेगी ये है आपकी सिक्सटी सेवन, ध्यान रखना। उसके बाद हम बात कर रहे हैं one sixty eight D point पर है, मतलब यहाँ से ये जाएगा वन सिक्सटी एट तक कंप्लीटली, ठीक है। कितना जाएगा ये, one seventy eight, D point पर वन सेवेंटी एट जाएगा। इसको मैं यहाँ पर शो कर देता हूँ इस लोड को, ठीक है। उसके बाद सी पॉइंट पर 86 जा रहा है, मतलब डाउनवर्ड जाएगा 86। अब सी पॉइंट पर सिर्फ ओनली 86 है ना, तो सबसे पहले आप ए पॉइंट पर देख चेक कर लो, यहाँ से यदि आप सी पॉइंट पर जा रहे हो, ए से जीरो है ए का, तो यहाँ से जाओगे तो 86 लगभग जाएगा, और 86 आपका आ, इससे जस्ट ऊपर तो होगा, कम से कम लगभग यहाँ पर होगा अप्रोक्सीमेटली, तो इस हिसाब से जाना आप, ठीक है ना। तो ये जो वैल्यू बनेगी ये क्या बन जाएगी, 86 बन जाएगी, ठीक है। और इन दोनों को मैच करवा दो, ओके। ये बेंडिंग मोमेंट डायग्राम है आपका कंप्लीटली। हम्म, सी डी और ई, इनको पॉइंट्स को आप डिनोट कर दो, चाहो तो यहाँ लिख दो सी डी एंड ई, ठीक है। तो shear force and bending moment diagram आपका यहाँ निकल के आता है, हम्म, ठीक है। और ये सिंपली सपोर्टेड बीम के ऊपर आपका एक न्यूमेरिकल कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में अपन नेक्स्ट न्यूमेरिकल कंप्लीट करेंगे। So thank you for watching video.